वेलकम टू अविएशन नौलेज़वर्स यूट्यूब चैनल सो आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा मॉड्यूल 6 का फुल डिटेल्स प्लस त्रिक्स उसमें कौन सी बुक्स रिफर करने हैं आपको किस टॉपिक के लिए बहुत सारे लोगों को इस मॉड्यूल कि में यहीं डाउट रहता है कि किस टॉपिक के लिए कौन सी बुक रिफर करने है क्योंकि यह एक बहुत ही वास्ट मॉड्यूल है यह जानि कि बीवन और बीटू यह जोनों क्याटेग्रिये वोड़ों कि आलग अलग लेवल में अलग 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 टॉपिक से पढ़ना है इसमें पढ़ने है मौडिल चेकर एसलिह बहुत साय लोगों डाउट सता है तो आज हम लोग सारे डाउट प्लस बॉक्स ट्रीक्स जो भी कौन से टॉपिक हो ज़ाधा पढ़ना है कौन से टॉपिक को कम पढ़ना है वो सारी यह वीडियो में डिसक़्ास कर रहें है डूँ इसका difficulty level थोड़ा moderate होता है पर वो भी कुछ में भी कोई-कोई questions तफ जरूर आता है so moving further books books हमें कौन-कौन से refer करनी है so मैं पर आपको B2 के लिए books बताता हूं और B1 में भी वह सारी books refer करनी है प्लस एक और एडिशनल बुक्यां वह आपको refer करनी है प्लस एक बीवन के लिए आपको सीम बुक्स करनी है प्लस एक CIP 459 करके इस document है वह आपको refer करना है अब बात आती है कि कौन से टॉपिक को किस बुक्स से पढ़ना है so let's start with that topic फर्स्ट है aircraft metals and fabric covering यह आपको 9 और टिटर तन यह दोनों बुक्स से पढ़ना है हो चाहे बीवन वाला बंदा हो या बीटू वाला बंदा हो यह आपको दोनों ही बुक्स से पढ़ना है नाइने और टिटर रण यह दोनों बुक्स से आपको यह topics करने है aircraft metals and fabric covering next topic is corrosion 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 एकदम detail में और अच्छी तरह से दिया गया है नाइने में तो आपको corrosion के लिए यह दोनों बुक्स से अगर आप पढ़ोगे तो वह इनफ रहेगा नेक्स स्प्रिंग साइं बेरिंग्स springs and bearings आपको EASA के बुक में दिये गया है तो springs and bearings EASA के बुक से पढ़िएगा next power transmission shop theory से पढ़िएगा और EASA में भी थोड़ा बहुत इसमें points दिये होगे but main focus इस topic के लिए shop theory ले गया power transmission इसमें gears, bels, police, etc. topics आपके लिए controls cables के लाव EASA बुक रिपर कीज़ेगा and lastly electrical cables and connectors तो इसके लिए आप 9A plus SMIN यह दोनों books रिपर कीज़ेगा यह तो बात भी हमारी books की अब बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि यह इतने सारे notes कब कहां कैसे मिलेगे तो हम जो हमारी tutoring को वाइड करते हैं उसमें हमने सारे notes plus questions जो भी है सारे वना के रगा है यह अगर आपको जोन करना है तो नीचे description में Instagram वा लिंक है हम आप हमें वहाँ DM कर सकते हैं हम आपको और भी इस्टाइटे से वह प्रवाइड कर वा लिए next moving further तो अगर आप लोगों को इस Demo लिक्ष्ट ची मॉड्यूल 6 से related कोई topic का तो मुझे comment section में बता दीजेगा most probably मैं Demo लिक्ष्ट करने ही वाला हूं और उसमें से questions भी आते हैं moving further आपको module 6 में बहुत लोगों को यह डाउट रहता है कि कौन सा topic अपने को अच्छे से करना है और कौन सा topic को थोड़ा कम ध्यान देना है सबसे important जो topic है वो module 6 के लिए fastness चाहिए वो B1 खाव या B2 खाव बंदव हो तो दोनों लोगों को fastness बहुत अच्छे से करने उसमें बहुत चाहिए questions आते है next aircraft metals non metals composite यह सारे topics पर अच्छे से करने और corrosion यह तीर topics पर जादा focus कर गया इसमें बहुत चाहिए questions आते है इसका मतलब यह नहीं कि आप दूसरे topics नेगलेट कर सकते हो specially B1 students को तो कोई भी topic नेगलेट करना है सारे topics अच्छे से cover करने क्यूंकि उन्हें कोई भी topic से किदर से भी कुणसा भी question आ सकता है करने से पहले जो previous questions है वो इसके बाद सब्सक्राइब करें अगर आपको इससे एक्स्ट्रा भी कोई डाउट राएगा comment section में पूछ जीजिएगा मैं shortly इसका reply करूँगा और यह ज़र हमने books और reference बताए है यह just एक hypothetical नहीं है मैंने भी same सारे books यही books से यही topics रिपर किये थे और I have also cleared module 6 और that to be the good marks so comment section में बताएगा क्या doubts है thank you so much, thank you for the love और आपको जो भी जो भी extra related doubt आएगा आप comment section में पूचा है thank you so much